हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। कल हमने किया था नंबर सीरीज़ का प्रैक्टिस सेट और आज मैं आपके लिए बेहद ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो हर एक बैंकिंग एग्ज़ाम का होता है, डाटा Data interpretation, वो लेके आया हूँ। आज हम एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट Di जो है वो सॉल्व करेंगे, जिसमें हर टाइप का क्वेश्चन होगा जो आपको एग्ज़ाम में पूछा जाता है। इसमें मैंने एवरेज के बेस पर क्वेश्चन लिया हुआ है, परसेंटेज के बेस, बेस पर क्वेश्चन लिया हुआ है और रेशो के बेस पर क्वेश्चंस लिए हुए हैं जो ज़्यादातर एग्जाम में आपको पूछे जाते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं Data interpretation. Data interpretation करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा। जैसे कोई भी नंबर ले लीजिए, जैसे 764 ये नंबर है। ये नंबर, इस नंबर में ये जो नंबर है ये यूनिट डिजिट है, ये जो नंबर है वो टेंथ डिजिट है, ये जो है हंड्रेड डिजिट है, यही बोलते हैं हम इनको। यानी कि जो 764 है वो कैसे बना होगा, 700 में प्लस किए होंगे इन्होंने 60, फिर प्लस किया होगा 4, तब जाके 764 बना है। यानी कि हुआ क्या है, 7 को इन्होंने 100 से मल्टीप्लाई किया है, 6 को 10 से मल्टीप्लाई किया है और 4 को 1 से मल्टीप्लाई किया है। यानी कि हंड्रेड डिजिट इनको क्यों बोला जाता है, क्योंकि इसमें जो है नंबर को 100 से मल्टीप्लाई किया जाता है। इस नंबर को टेंथ डिजिट क्यों बोला जाता है, क्योंकि इस नंबर को 10 से मल्टीप्लाई किया जाता है। इस नंबर को यूनिट डिजिट क्यों बोला जाता है, क्योंकि इसको यूनिट यानी कि 1 से मल्टीप्लाई किया जाता है, इसलिए इनको यूनिट डिजिट, टेंथ डिजिट और हंड्रेड यूनिट बोला जाता है। ये चीज़ मैंने आपको समझाई क्योंकि इसका जो है हम यूज़ अभी क्वेश्चनों में करेंगे। तो चलिए हम अपनी Data interpretation पर मूव करते हैं। सबसे पहले आप Di को समझिए। DI is the most important topic जो आपके जो बैंकिंग, किसी भी बैंकिंग एग्ज़ाम में पूछा जाएगा। ये 10 मार्क्स का आपको पूछा जाता है, किसी भी प्री एग्ज़ाम में भी, मेंस में भी 10 मार्क्स का पूछा जाएगा कम से कम, और क्लरिकल एग्ज़ाम में भी आपको जो है 10 मार्क्स का पूछा जाता है। तो सबसे पहले आपने Di में 30 से 40 सेकेंड लगाने हैं और उसको समझना है कि क्वेश्चन है क्या। Di को पहले सबसे पहले समझना है। तो सबसे पहले आप पढ़ोगे number of executive recruited by 6 different organisation over the years, कि 6 डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन्होंने अलग अलग ईयर्स में कितने बंदे जो हैं रिक्रूट किए हुए हैं अपनी कंपनी में, ऑर्गेनाइजेशन में, उनका जो है आपको टेबल दिया हुआ है। ये है टेबल।
जो बना हुआ है। इसमें आपको जो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन ने अलग अलग सालों में जो नंबर ऑफ एग्जीक्यूटिव रिक्रूट किए हैं वो बताए हुए हैं। इसके बेस पर आपको पूछे जाएंगे डिफरेंट क्वेश्चंस। सबसे Data interpretation जब भी आप स्टार्ट करोगे, सबसे पहले आपने जो भी आपको कई बार आपको पाई पाई चार्ट बेस दिया होगा, कई बार लाइन ग्राफ होता है, तो पहले आपने उस डाटा को अच्छे से समझना है कि किस पैटर्न में जो है उस लाइन ग्राफ में जो है वो डाटा फीड हुआ है, या किसी भी टेबल में किस तरह फीड हुआ है, या किसी भी पाई चार्ट में किस तरह से फीड हुआ है। पहले उसको समझना है, उसके बाद क्वेश्चंस पर मूव करना है। तो I hope आप सब सबको जो है ये Di समझ आ चुकी होगी। इसके बेस पर अब हम करेंगे क्वेश्चंस। सबसे पहले आप Di को अच्छे से पढ़िए, उसके बाद हम करेंगे क्वेश्चंस। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन Di का। इसमें क्या है, पढ़िए इसको। What is the total number of executive executives recruited by all the organizations together in the year 2006? ठीक है, यानी कि ये हमें पूछ रहा है कि टोटल नंबर ऑफ एग्जीक्यूटिव्स कितने हैं जो 2006 में डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा रिक्रूट किए गए हैं। तो हम चलेंगे अपने जो है हमारा टेबल है उस पर चलेंगे, उसमें देखेंगे हम 2006 को। ये रहा 2006 और हर एक डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन ने 2006 में कितने जो बंदे रिक्रूट किए हैं उन उन सभी का हमें क्या चाहिए, टोटल सम चाहिए। यानी कि हम इन सभी रिक्रूटीज को जो है प्लस करेंगे। 480 को 495, 464, 508, 488 और 518, इनको हम करेंगे प्लस और हमारा आंसर आ जाएगा। तो हम इनको ट्रेडिशनल वे से ऐड ना करते हुए हम इनको अलग तरीके से ऐड करेंगे। मैं आपको बताऊंगा किस तरह से हमें ऐड करना है। सबसे पहले हम इनकी जो हंड्रेड डिजिट होगा उनको प्लस करेंगे। Four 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 eight eight और फोर ट्वेल्व, ट्वेल्व और फाइव सेवनटीन, सेवनटीन और फोर ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और फाइव ट्वेंटी सिक्स। ये आ गया हमारे पास ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, ये आ गया ट्वेंटी सिक्स। मैंने आपको बताया था, अभी हमने हाल ही में किया इसको, कि जो हंड्रेड डिजिट है उसमें हम क्या करते हैं, नंबर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं। नंबर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं तब जाके ये नंबर हमारा बनता है। तो चलिए इसको, ये हंड्रेड डिजिट है तो इसको हम कर देंगे हंड्रेड से मल्टीप्लाई, यानी कि ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड हमारा ये हो गया। इसके बाद अब हम करेंगे टेंथ डिजिट को प्लस, आठ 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 और आठ सोलह होते हैं, एक सत्रह, सत्रह और छः तेईस, तेईस और आठ थर्टी वन, थर्टी वन और वन थर्टी टू, ये आ गया हमारे पास थर्टी टू। ये टेंथ डिजिट है। टेंथ डिजिट को हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं, टेन से। अगर आप इसको टेन से मल्टीप्लाई करोगे आ गया थ्री ट्वेंटी। अभी तक आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। तो चलिए अब करते हैं हम नेक्स्ट, जो है यूनिट डिजिट बचा हुआ है जो पाँच चार नौ, नौ और आठ सत्रह, सत्रह और आठ सत्रह और आठ आगे पच्चीस, पच्चीस और आठ तैंतीस, ये आ गया हमारे पास तैंतीस। तो हम इनको करेंगे सिंपली प्लस और आपका आ जाएगा आंसर। करिए प्लस इसको थ्री फाइव नाइन और टू, Two nine five three will be your answer. And option में देखिए आपको टू नाइन फाइव थ्री कहीं पे दिख रहा है, नहीं दिख रहा कहीं भी, तो नन ऑफ दिस में आपको टिक करोगे और आपका एक मार्क हो जाएगा पक्का। इस क्वेश्चन में हमने क्या किया, हमने हर एक क्वेश्चन जो मैं आपको कराऊंगा हर एक में आप कुछ ना कुछ सीखोगे। इस क्वेश्चन में आपने क्या सीखा कि हम उल्टा प्लस करेंगे, हम हंड्रेड, जो हंड्रेड डिजिट होगा उससे ऐड करना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि इससे इजी रहता है काफ़ी। आपके दो से तीन सेकेंड भी बचेंगे तो वो भी मायने रखते हैं, दो से तीन सेकेंड भी। हमें हर एक क्वेश्चन में दो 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 तीन तीन सेकंड भी बचाते जाएंगे तो हमारे लिए एक से दो क्वेश्चन करने के लिए लास्ट में टाइम बच जाएगा। हर एक क्वेश्चन में हमें टाइम बचाना है। तो अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, ये आ गया हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन, पढ़िए इसको। What is the ratio of total number of executed executives recruited by organization U in the year 2007 and 2009 together to the total number of executives recruited by P in the same year? ठीक है, क्वेश्चन पढ़ के आपको शायद समझ आ चुका होगा कि क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। इसका कहने का मतलब यह है कि हमें रेशो चाहिए उस ऑर्गेनाइजेशन यू ऑर्गेनाइजेशन के 2007 और 2009 में रिक्रूट किए गए जो रिक्रूटीज हैं, एग्जीक्यूटिव्स हैं, किसके साथ, पी के साथ, और सेम ईयर में। ठीक है, यानी कि ये क्या कह रहा है, 2007 और 2009 में यू ने जो रिक्रूटी किए हैं उनका सम करेंगे हम पहले, सबसे पहले, और उसकी रेशो निकालेंगे किसके साथ, पी के साथ, जो पी ने 2007 और 2009 में रिक्रूट किए होंगे एग्जीक्यूटिव्स। तो चलिए करते हैं इसको सॉल्व। यू ने 2007 में कितने बंदे रिक्रूट किए हैं, 2007 में 2007 में यू ने रिक्रूट किए हैं 534 पर एग्जीक्यूटिव्स। ठीक है, और 2009 में यू ने किए हैं 510 एग्जीक्यूटिव्स। ठीक है, तो हम इनको करेंगे प्लस, यानी कि 534 प्लस 510। ठीक है, इसकी हमें रेशो किसके साथ बोला हुआ निकालने के लिए इन्होंने, पी के साथ 2007 और 2009 में जो एग्जीक्यूटिव्स इन्होंने लिए हुए हैं। तो चलिए देखते हैं, पी ने 2007 में 506 और 2009 में चार सौ बानवे जो है रिक्रूटीज लिए हुए हैं। तो चलिए इनको करते हैं plus five thousand six, five hundred six plus four ninety two, इनको जब आप प्लस करोगे तो आएगा आपके पास फोर फोर ज़ीरो वन, इसकी जो आप नाइन नाइन एट। ठीक है, तो इस रेशो में आपको दिख रहा होगा ये कट जाएगा, किससे कटेगा, five twenty two ratio four nine nine से। ठीक है, तो चेक करिए कि ऐसा आंसर आपको प्रोवाइडेड है कहीं भी।
चेक करिए कहीं पे आंसर प्रोवाइडेड है, बिल्कुल है। कहाँ पर है? डी ऑप्शन। तो इस क्वेश्चन को मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ। इन्होंने क्या बोला था, ये आ गया आपका रेशो का क्वेश्चन। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो हमने किया था वो था सम किस तरह से करेंगे हम, ठीक है। टोटल सम, सम के बेस पर था, ये था रेशो के बेस पर। रेशो में क्या करना है हमें, सिंपली जो उन्होंने बोला होगा, what is the ratio of total number of executive recruited by organisation U in the year 2007 and 9। उन्होंने बोला कि 2007 और 2009 में यू ने जो रिक्रूटीज रिक्रूट किए थे उनकी रेशो बताइए हमें पी के साथ, जो पी ने भी 2007 और 2009 में रिक्रूट किए थे। तो हमने फिल कर दिया कि जो यू था, यू ने 2007 में इतने बंदे रिक्रूट किए थे और 2009 में इतने बंदे रिक्रूट किए थे, ठीक है। फिर आ गई 506 पी ने किया था 2007 में और पी ने चार सौ बानवे किए थे 2009 में। हम इन दोनों को प्लस किया, इन दोनों को भी प्लस किया और इन दोनों को भी प्लस किया और इनकी रेशो निकाली जब, तो हमें डिज़ायर्ड जो हमारा रिजल्ट था वो मिल गया, ठीक है। ये हमारे आगे दो क्वेश्चंस और हर एक क्वेश्चन में आप, आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। हमने पहला किया सम के बेस पे, दूसरा किया रेशो के बेस पर। अब हम तीसरा करेंगे जो होगा एवरेज के बेस पर। तो चलिए, हमें बोला गया है तीसरा क्वेश्चन जो है, what is the average number of executives recruited by the organization S over the all the years together। यानी कि इन्होंने बोला है कि हमें एवरेज नंबर ऑफ एग्जीक्यूटिव निकाल के दो जो ऑर्गेनाइजेशन एस ने रिक्रूट किए हैं सभी सालों में, ठीक है। तो हम जाएंगे एस में, एस ये रहा और हर एक साल में इसने जो रिक्रूट किए हैं जो पूरी लाइन ये आ गई कि एस ने डिफरेंट ईयर्स में जो एग्जीक्यूटिव्स रिक्रूट किए हैं उनका हमें चाहिए क्या, एवरेज। एवरेज हमें पता है कैसे निकालते हैं, total sum of observation divided by number of observation. हम सबसे पहले क्या करेंगे, इनको प्लस करेंगे और डिवाइड करेंगे इनको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन यानी कि सिक्स के साथ। हम एज्यूम करके नहीं चलेंगे जैसे हम बड़े सारे लोग बताएंगे आपको कि एज्यूम कर लेते हैं कोई वो, मैं उस तरीके से बिल्कुल रेकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि ये जो तरीका है एवरेज का सबसे बेस्ट तरीका है, इसमें आपको कहीं भी गलती की कोई गुंजाइश नहीं रहती है। तो अब आ गया हमारा तीसरा क्वेश्चन जो है एवरेज के बेस पर। तो चलिए इसको निकालते हैं। तो सम करने का जो है फार्मूला मैंने आपको बताया कि हम किस तरह से सम करेंगे। करिए सम इसका, पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस और पाँच चौबीस और चौबीस चार अट्ठाईस, ठीक है। अट्ठाईस सौ एक आ गया हमारे पास। उसके बाद हम करेंगे टेंथ डिजिट को मल्टी प्लस, ये आ गया हमारे पास चार एक पाँच नौ चौदह, ठीक है। एक सौ चालीस ये आ गया हमारे पास और आ गया आठ और दो दस चार चौदह तो सोलह और नौ पच्चीस, ठीक है। ये हमारे पास आ गया पच्चीस। कर दीजिए प्लस फाइव सिक्स नाइन टू, ठीक है। यानी कि हमारे पास जो टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन थी वो क्या आ गई, टू नाइन सिक्स फाइव, ठीक है।
एवरेज जो हमारे पास टोटल सम ऑफ ऑब्जर्वेशन क्या आया टू नाइन सिक्स फाइव और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी है सिक्स है, ठीक है। करिए डिवाइड इसको, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और बच गया हमारे पास twenty six, six four six nine ज़ा फिफ्टी फोर, फाइव बच गया फिफ्टी सिक्स, नाइन फोर टू बच गया फिर से सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर पॉइंट समथिंग। लेकिन हमें अप्रॉक्स में पूछा है तो फोर नाइन्टी फोर के करीब कौन सा आंसर है, फोर नाइन्टी फोर खुद है, तो यानी कि हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। तो चलिए मैं एक बार आपके लिए रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले हमने क्या किया, इन्होंने बोला था कि हमें एवरेज चाहिए उन एग्जीक्यूटिव की जो ऑर्गेनाइजेशन एस ने ओवर the year जो है रिक्रूट किए हैं। तो हम एस पर गए, हमने एस की जो भी उन्होंने रिक्रूट किए थे डिफरेंट ईयर्स में उनको हमने किया प्लस, प्लस करके हमने उनको किया नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड। डिवाइड हमने कैसे किया, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर बचा फाइव, फिफ्टी सिक्स बचा, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, फिर टू बच गया ट्वेंटी फाइव, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फाइव बचा वन, तो आगे हमने निकाला ही नहीं क्योंकि हमें बोला था उन्होंने अप्रॉक्सीमेट बताओ हमें आंसर, तो हमारा अप्रॉक्सीमेट आंसर क्या आ गया फोर नाइन फोर। तो होप एवरेज में भी आप, एवरेज वाले क्वेश्चन में भी आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं आई होगी। एवरेज का, एवरेज करने का जो तरीका है, बड़े सारे बंदे आपको बोलेंगे कि क्या करो आप एक नंबर अज्यूम कर लो, फिर है एक मेथड, वो मेथड आपको मैं बिल्कुल रेकमेंड नहीं करूँगा। ये मेथड सबसे बेस्ट है क्योंकि इसमें आपकी गलती की गुंजाइश कोई नहीं है। अगर आप और कोई मेथड लोगे भी तो भी आप जब चेक करोगे तो इसी मेथड से उसको दोबारा चेक करोगे, क्रॉस चेक कि कहीं गलती तो नहीं लग गई है, तो फ़ायदा क्या है। इसी, इसी स्टेप से, इसी मेथड से हम एवरेज के क्वेश्चंस को करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है परसेंटेज के बेस पे। तो चलिए इसको समझते हैं कि इसको कैसे करना है। क्वेश्चन को बिल्कुल बारीकी से समझना है। अगर आपको क्वेश्चन समझ आ गया तो क्वेश्चन आपका मिनिमम दस से पंद्रह सेकेंड में सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको क्वेश्चन ही समझ नहीं आया तो आप बार बार पढ़ते रहोगे तो आपको समझ ना ही नहीं आएगा वो। तो चलिए पढ़िए इसको। What is the percentage increase in the number of executives recruited by organisation R in 2005 from the previous year. इनका कहने का मतलब है कि आर ने 2005 में कितनी परसेंटेज इंक्रीज की अपने एग्जीक्यूटिव्स को रिक्रूट करने में पिछले साल के हिसाब से। तो चलिए जाते हैं हम टेबल पे। टेबल पे हम गए, आर की बात हो रही है, यानी कि ये बोल रहा है कि 2005 में चार सौ बहत्तर थे। उन्होंने बोला कि 2004 यानी कि प्रीवियस ईयर यानी कि 2004, ठीक है 2004। उन्होंने बोला कि उन्होंने कितनी परसेंटेज इंक्रीज करी अपने पिछले साल के हिसाब से। तो चलिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, कितनी परसेंटेज, कितना इंक्रीज हुआ पहले देख लेते हैं हम। प्रीवियस ईयर से 2005 में आने के लिए कितना इंक्रीज हुआ है, 12 से 8 गए 4 और 46 में से 41 गए 5, यानी कि 54। पिछले साल के हिसाब से देखा जाए तो जो आर था उसने 2005 में 54 जो रिक्रूटिस ज़्यादा रिक्रूट किए हैं, ठीक है, एग्जीक्यूटिव्स ज़्यादा रिक्रूट किए हैं। तो किस पे, किसके बेस पे हमें परसेंटेज निकालने को, निकालने को बोला है, प्रीवियस ईयर के बेस पे, यानी कि What is the percentage increase 54 हमने भी चेक किया। In the number of executive recruited by organisation R in 2005 ठीक है ना, फ्रॉम द प्रीवियस ईयर, यानी कि पिछले साल कितना था 418, इसकी हमें क्या निकालनी है, परसेंटेज इंक्रीज। किसी को कोई भी कन्फ्यूजन मुझे नहीं लगता आई होगी, क्योंकि कन्फ्यूजन वाला इसमें कोई है ही नहीं। इसमें क्या बोला उन्होंने, सीधा बोला है उन्होंने कि पिछले साल के हिसाब से परसेंटेज इंक्रीज बताइए आर की 2005 में कितनी है, ठीक है। हमने बता दिया कि 54 जो है इंक्रीज हुआ है दो हज़ार पाँच पाँच में जो रिक्रूट हुए हैं 2004 के हिसाब से, तो 2004 के हिसाब से हमने नीचे लिख दिया, जो भी विद रिस्पेक्ट टू जिसके साथ भी लगता है तो वो आएगा नीचे, ठीक है ना। फ्रॉम द प्रीवियस ईयर ये नीचे आ गया, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर दिया हमने। अब निकालेंगे इसका अप्रॉक्सीमेट आंसर, चलिए करते हैं इसको। अब मुझे 418 का जो है टेबल नहीं आता है तो मैं क्या कर लूँगा, इसको 400 ही अज्यूम कर लूँगा, ठीक है। 400 अज्यूम कर लिया, लेकिन दिमाग में रखना है कि मैंने क्या किया है, नीचे वाली डिनोमिनेटर को कम किया है, यानी कि जो भी मेरी ऊपर वैल्यू आएगी वो उससे थोड़ी कम आएगी, ठीक है। ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी है। तो चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। चार से जब हम इसको करेंगे, फोर वन ज़ा फोर, ठीक है, बचा कितना वन, यानी कि फोर्टीन, और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, लगभग तेरह, लगभग तेरह। लेकिन हमने क्या किया था, हमने क्या किया था, डिनोमिनेटर को डिक्रीज़ किया था। डिनोमिनेटर को कम करेंगे तो ऊपर वाली वैल्यू क्या होगी, जो हमारी ये वैल्यू आई होगी ये थोड़ी डिक्रीज़ होगी, यानी कि इससे थोड़ा सा नीचे आंसर आएगा, क्योंकि यहाँ पर अगर थोड़ी बड़ी वैल्यू होती तो यहाँ पर थोड़ा कम आता, समझ रहे हो आप। क्योंकि जब डिनोमिनेटर बड़ा हो तो जो ऊपर वाली ऊपर वाली वैल्यू आएगी वो कम आएगी, जब डिनोमिनेटर छोटा होता है तो ऊपर वाली वैल्यू बड़ी आती है। तो सेम अगर तेरह है, तेरह से थोड़ा सा नीचे, थोड़ा सा नीचे तो मतलब देख लीजिए इधर अठारह ये नहीं होगा, बारह पॉइंट बानवे ये हो सकता है, और कोई भी तेरह से नीचे नहीं है, तो बारह पॉइंट बानवे जो होगा ये आंसर होगा हमारा। इन क्वेश्चनों को करने का यही तरीका है, आपको ये जितनी जल्दी सीख लोगे उतना आपके लिए सही रहेगा। अगर आप करने बैठोगे फोर वन एट का जो है ऐसे बिल्कुल कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। ये मेथड सबसे बेस्ट आता है क्योंकि उन्होंने अप्रॉक्सीमेट बोला हुआ है, तो अप्रॉक्सीमेट में नन ऑफ these option दिया बेशक होता है, लेकिन ये 99% चांसेस होते हैं कि अप्रॉक्सीमेट जिसमें बोला है उन्होंने करने के लिए, तो नन ऑफ these कभी आंसर नहीं होता उस क्वेश्चन का। ये अपने दिमाग में बात ध्यान से रख लेनी है, क्योंकि उन्होंने अगर पहले ही बोला अप्रॉक्सीमेट तो लॉजिक है कि कुछ ना कुछ अप्रॉक्सीमेट हुआ होगा क्वेश्चन में, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपने ध्यान में रखनी है। होप इस चीज़ की आपको समझ आई होगी। यहीं से आप एग्जांपल ले लीजिए जो मैं बोल रहा था डिनोमिनेटर कम, जैसे वन को जब हम टू से डिवाइड करते हैं तो ज़ीरो पॉइंट फाइव आता है, लेकिन जब हम वन को फोर से डिवाइड करते हैं तो कितना आता है, एट जो है वन को जब फोर से डिवाइड करते हैं हम तो आता है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव आता है। यानी कि जब हम डिनोमिनेटर बढ़ाते हैं तो क्या होता है, जो ये वैल्यू होती है, जब हम डिनोमिनेटर को बढ़ाते हैं तो ये वाली वैल्यू डिक्रीज़ हो जाती है। जब हम डिनोमिनेटर को थोड़ा सा, पहले चार था फिर हमने कम किया तो वैल्यू जो होगी इंक्रीज़ होगी। यानी कि यहाँ पे हंड्रेड अज्यूम कर लीजिए, यहाँ पर यहाँ पर भी हंड्रेड अज्यूम कर लीजिए। जब हम अब इसको दो से डिवाइड करेंगे तो पचास आएगा, यानी कि वैल्यू क्या आई, ज़्यादा आई। कब, जब डिनोमिनेटर छोटा था। लेकिन जब हम सेम क्वेश्चन में हंड्रेड को जब हमने चार से डिवाइड किया तो वैल्यू ट्वेंटी फाइव आई, यानी कि जब हमारा डिनोमिनेटर इंक्रीज हुआ तो ऊपर वाली वैल्यू कम हो गई। तो सेम यहीं पे यही कंसेप्ट हमने लगाया कि जब डिनोमिनेटर में वैल्यू कम होती है सेम इसकी तरह, तो जो वैल्यू है वो कम आती है। तो ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। The number of executives recruited by organization T in the year 2008 forms approximately what percent of the total number of executives recruited by all the organizations together in that year? ठीक है, ये हमें बताना है कि जो नंबर ऑफ एग्जीक्यूटिव्स हैं रिक्रूट किए गए हैं ऑर्गेनाइजेशन टी के द्वारा 2008 में, ठीक है, फॉर्म्स अप्रॉक्सीमेटली, अप्रॉक्सीमेटली कितना परसेंट है वो total number of executives recruited by all the organisations together in that year. तो ठीक है, हमें समझ आ चुकी है क्या क्वेश्चन है। इन्होंने बोला हुआ है कि चलो निकालते, सबसे पहले उन्होंने बोला हुआ है number of executive recruited by organisation T in the year 2008, कितने हैं 2008 में? 2008 में, 2008 में टी के द्वारा रिक्रूटेड किए गए 510 रिक्रूटीज हैं, एग्जीक्यूटिव्स हैं, ठीक है, यानी कि यहाँ पर आएगा 510 और नीचे क्या आएगा, what percent of the total number of executive recruited by all the organisation together in the same year, यानी कि 2008 में, 2008 में सभी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जो रिक्रूट किए गए होंगे उसका कितना परसेंट है ये, ठीक है। तो यानी कि हमें क्या करना पड़ेगा, 2008 में जो सभी ऑर्गेनाइजेशन ने जो रिक्रूट किए गए हैं, किए हैं बच्चे, उनको हम प्लस करेंगे, ठीक है। तो करिए प्लस, कितना आता है मैंने आपको बताया तरीका। सबसे पहले हम करेंगे चार चार आठ चार बारह पाँच सत्रह, सत्रह और पाँच तेईस, तेईस और चार, सत्रह और पाँच बाईस, बाईस और चार छब्बीस, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड ये आ गया। कहीं पे लिख दीजिए इसको, यहीं पे लिख देते हैं फिलहाल, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड ये आ गया। बाकी आ गया, दो आठ और दो दस, दस और दो बारह, तेरह चौदह, चौदह और नौ, चौदह और नौ आ गया तेईस, दो सौ तीस, ठीक है। और अब अगला आ गया पाँच पाँच दस तो बारह तो चौदह तो सोलह, सोलह और आठ चौबीस, ठीक है, ये आ गया चौबीस। कर दीजिए प्लस चार पाँच आठ दो, अट्ठाईस सौ चौरंजा, ठीक है, ये आ गया नीचे इसके, यानी कि यहाँ पर आएगा अट्ठाईस सौ चौरंजा। समझ तो आपको आ गई होगी मैंने प्लस कैसे प्लस किया। हम Di में शुरू से ऐसे ही प्लस करते आ रहे हैं। सबसे पहले हम हंड्रेड डिजिट को प्लस कर रहे हैं, फिर उसके बाद टेंथ डिजिट को प्लस कर रहे हैं, उसके बाद यूनिट डिजिट को हम प्लस कर रहे हैं और लास्ट में उनका ऐड करके जो है हम आंसर निकाल रहे हैं, ठीक है। तो उसको हमने जब प्लस किया तो हमारे पास आ गया अट्ठाईस सौ चौरंजा मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, क्योंकि हमें what percent बोला हुआ है, यानी कि उसकी परसेंटेज निकालो कि पाँच सौ दस जो है वो अट्ठाईस सौ चौरंजा का कितना परसेंट है, ठीक है। तो इसके दो मेथड्स हैं, एक तो वही कि अज्यूम कर लो कि ये लगभग तीन हज़ार है, एक तो दोनों मेथड मैं आपको करवा देता हूँ। ये जो अज्यूम करने वाला मेथड है वो सबसे सही रहता है क्योंकि अप्रॉक्सीमेटली बोला हुआ है तो नाइन्टी नाइन परसेंट चांसेस यही है कि अज्यूम करके ये हो जाएगा। तो चलिए अज्यूम करके कैसे करेंगे हम, पाँच सौ दस है तो पाँच सौ मान लेते हैं, अट्ठाईस सौ चौरंजा है इसको लगभग तीन हज़ार मान लो, पर याद रखना है कि हमने क्या किया, वैल्यू ज़्यादा अज्यूम की है, ठीक है। मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, ये लगभग आ गया one by six, one by six into hundred, ये आ गया sixteen point six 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 percent, ठीक है। लेकिन हमने वैल्यू जो है क्या की हुई है यहाँ पर, ज़्यादा ज़्यादा ली हुई है, ज़्यादा ली हुई है, यानी कि जो आंसर होगा वो इससे थोड़ा ज़्यादा होगा, ज़्यादा यानी कि इससे देख लीजिए ऑप्शन में इससे ज़्यादा क्या है, थोड़ा सा ज़्यादा अठारह, यानी कि अठारह परसेंट इसका आंसर होगा, ठीक है। एक मेथड ये है, लेकिन दूसरा मेथड अगर आप करना चाहो, थोड़ा सा ज़्यादा अप्रोक्सीमेट करना चाहो तो आप ऐसे कर सकते हो कि ट्वेंटी एट जो है two eight five four, five four का ट्वेंटी एट जो होगा वो कितना होगा, होगा टेन परसेंट, ठीक है। टेन परसेंट अगर ट्वेंटी एट है तो फिफ्टी सिक्स कितना होगा, ट्वेंटी परसेंट, लेकिन यहाँ पर क्या है फिफ्टी वन, यानी कि ट्वेंटी परसेंट से नीचे है थोड़ा, और देख लीजिए इससे नीचे थोड़ा सा नीचे, यानी कि कितना, कोई दो परसेंट, कोई लगभग दो परसेंट नीचे आना है, दो परसेंट, दो से तीन परसेंट नीचे आना है लगभग ऐसे, तो दो से तीन परसेंट नीचे आंसर क्या है इसमें, एटीन ही है। इस तरह से आपने करना है। मैंने किस तरह से किया, इसका जो है मैंने टेन परसेंट निकाल दिया, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट इसका टेन परसेंट निकाल दिया, इसका ट्वेंटी परसेंट कितना हो गया, ट्वेंटी एट का दुगना किया तो फिफ्टी सिक्स, यहाँ पर कितना था फिफ्टी वन, यानी कि लगभग ट्वेंटी परसेंट था, ट्वेंटी परसेंट की क्या है थोड़ा नीचे है फिफ्टी।